Follow up में सर पर्टिकुलर कुछ पॉइंट्स हैं जिनका हमें ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहला तो ये आता है कि आज मैंने किसी को प्लान दिखाया, प्रोडक्ट दिखाया, तो Follow up के लिए कोई ड्यूरेशन है कि इतने टाइम के बाद में तो होना ही चाहिए?
राइट देखिए वो सब डिटेल्स तो जनरली हर कंपनी और हर टीम का अपना अपना रहता है, लेकिन फिर भी within two to four days अगर हो जाए तो बहुत अच्छा है।
ओके।
राइट और अगर आप जनरली मुझसे पूछें तो ये एक ट्रेनिंग का सब्जेक्ट है, इसके लिए दो दो घंटा भी हम चाहें तो बात करें तो भी कम है, लेकिन अगर आप मुझसे संक्षेप में दो तीन चीज़ें पूछें तो देखिए मैं आपको Follow up के बारे में ये बोल सकता हूँ।
हम्म। सर प्लीज़।
मैं जब फील्ड में एक्टिवली था 2007-8 में, तब से मैंने ये चीज़ों को महसूस किया है। हम बोलते थे कि मीटिंग, आपकी जो सेल्स मीटिंग है ये एंड होगी दोनों में से किसी एक चीज़ पे।
हम्म। राइट।
नंबर एक, आपको पैसे मिल गए, उन्होंने आपका प्रोडक्ट ले लिया और काम शुरू कर दिया।
हम्म।
नंबर दो, उन्होंने अगली डेट दे दी आपको।
ओके।
अगर ये दोनों नहीं हुई या दोनों में से एक नहीं हुआ, या तो पैसे मिले या तो अगली कंफर्म्ड अपॉइंटमेंट की डेट टाइम वेन्यू मिला।
हम्म हम्म। राइट। हाँ। राइट।
अगर ये दोनों नहीं मिले तो फिर आपकी मीटिंग वैसे भी अधूरी है। जब तक ये ना हो तब तक हमारी मीटिंग कंप्लीट नहीं है। तो आपने प्लान दिखाया तो आपने Follow up का टाइम लेना ही लेना है, ये कंपलसरी है। और Follow up में ना, I tell you, people don't join company, people join people.
Okay.
लोग कंपनी के साथ, प्रोडक्ट के साथ नहीं जुड़ते हैं, लोग आपके साथ जुड़ते हैं, आपके भरोसे के साथ जुड़ते हैं।
हम्म।
तो एश्योरेंस एक शब्द होता है, वो आपको ज़रूर देना है, पर्सनल एश्योरेंस।
हम्म। ओके।
और हमारे direct selling के मॉडल में एक बात तय है कि आप यूज़ करिए फिर रिकमेंड करिए, आप यूज़ करिए फिर रिकमेंड करिए।
हाँ।
हम हम बार बार ये बोलते हैं, हमारी फाउंडेशंस हैं, राइट।
राइट। हम्म।
तो अगर आपने कोई चीज़ यूज़ की और आपको अच्छी लगी तो फिर आपको ये बात वहाँ दोहरानी पड़ेगी कि ये अच्छा है, मैं आपके साथ हूँ, राइट, मेरा ये तजुर्बा है।
हम्म। राइट। हम्म।
तो पर्सनल एश्योरेंस के बिना Follow up के कोई मायने नहीं है।
हम्म। नहीं है।
तो personal assurance is really very important. हो सके तो फ़ोन पे, व्हाट्सएप पे, फेसबुक मैसेंजर पे, इन सब पे Follow up मत करिए।
हम्म।
मेरी समझ के हिसाब से Follow up मीटिंग ज़रूर एक पर्सनल मीटिंग होनी चाहिए।
हम्म, that's great.
और एक चीज़ मैं धीरे धीरे महसूस करने लगा हूँ, जिस तरह से टेक्नोलॉजी बढ़ती जा रही है, राइट।
हम्म। राइट.
आज से 20-30 साल पहले जब हमें ट्रेनिंग्स दी जाती थी वो जनरली अमेरिका से, यूरोप से आया करती थी और उन उस समय में कल्चर अलग थे, राइट।
हम्म।
आज के समय में व्हाट्सएप का ज़माना है, यूट्यूब का ज़माना है। आप और मैं यूट्यूब के माध्यम से इतने सारे लोगों से आज बात कर रहे हैं chat with Surendra vats पे। तो हर Follow up मीटिंग में आप कोई ना कोई टूल छोड़ के आएंगे और वो कोई ना कोई वीडियो हो तो बहुत अच्छा है।
Sir. हम्म। राइट। अच्छा।
इंडस्ट्री की वीडियो, प्रोडक्ट की वीडियो, प्रोडक्ट टेस्टिमनी, आपके किसी अच्छे लीडर की स्पीच आप उन्हें दे सकते हैं, ये बिजनेस क्या क्या कर सकता है, किसी अच्छे प्रोग्राम की रिकॉर्डिंग का लिंक दे सकते हैं। और ये सब चीज़ें इतनी आसान हो गई हैं।
ओके। हाँ हाँ।
बहुत सारे लोगों को मैंने देखा है, खास करके वो लोग जो सेल्स में बहुत अच्छे हैं, वो हर चीज़ खुद से करना चाहते हैं, लेकिन जितना मैं इस बिज़नेस की गहराई में समझ पाया हूँ, टॉप लीडर्स खुद कम बोलते हैं, टूल्स का इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं।
हम्म। हम्म हम्म। वाह, वंडरफुल।
क्योंकि जब आप टूल्स का इस्तेमाल करने लगते हैं सर, तो फिर आप अपनी टीम में डुप्लीकेशन भी कर रहे हैं, लीडर्स को भी बना रहे हैं और उस आदमी को एम्पावर भी कर रहे हैं, राइट।
हम्म। बहुत खूब।
तो आप चाहे वो बुक्स हों, चाहे वो कोई सीडीज़ हों, चाहे वो वीडियोस के लिंक्स हों, हर Follow up मीटिंग के बाद आप उन्हें कुछ ना कुछ ज़रूर दे के आएँ।
हम्म।
वो जो टूल है ना, आप तो आ जाएंगे मीटिंग के बाद, लेकिन वो टूल आपकी जगह पे Follow up का काम करता रहेगा, राइट। तो Follow up कंपलसरी है, ज़रूर करें, टूल्स का इस्तेमाल करें, दो से चार दिन के अंदर ज़रूर कर लें, फेस टू फेस करें, राइट, एंड पर्सनल एश्योरेंस ज़रूर दें।
वाह।
एंड समटाइम्स I call, मेरी बुक में भी मैंने लिखा है रूल ऑफ फाइव, एक रिश्ता बनने के लिए चार पांच मीटिंग लगती हैं, तो मायूस ना हो।
हम्म।
और एक और बोलता हूँ मैं, जैसे ही उन्होंने आपसे ये कहा मुझे नहीं करना, तो इस ना को ना ना माने, उस ना की थोड़ी तह।
ओके।